नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, pension भोगियों के लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है। जहाँ दोस्तों, pension भोगियों के Arrear को लेकर बहुत ही अच्छी खबर, गुड न्यूज़ निकल कर आ रही है। तो पूरी खबर को जानेंगे, उससे पहले आप इस वीडियो को अपनी तरफ से लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आपको बता दूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि pension लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, अगर इसमें देरी होती है तो Arrear देने से इनकार नहीं किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छी खबर यहाँ पे pension भोगियों के लिए निकल कर आ रही है। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही अच्छा फैसला सुनाया है। तो दोस्तों, इस, इसके लिए आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि pension लगातार चलने वाली प्रक्रिया है और ऐसे में Arrear के लिए अगर आवेदन देरी से आया है तो उसको देने से मना नहीं किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट में याचिकाकर्ता ने अर्जी दाखिल करके बॉम्बे हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट के फैसले के उस पार्ट को खारिज कर दिया जिसमें हाईकोर्ट ने कहा था कि pension के Arrear को मना किया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आवेदक pension के रिवाइज दर से pension पाने का हकदार है और निर्देश दिया गया कि आवेदक को चार हफ्ते के pension, चार हफ्ते में pension का Arrear दिया जाए। दोस्तों, बॉम्बे हाईकोर्ट ने बहुत ही बड़ा फैसला सुना था जिसमें कहा था कि जिसमें कहा था कि pension भोगी ने आवेदन करने में देरी की है, इसलिए उनको Arrear देने से मना किया था। ऐसे में दोस्तों, जो आवेदक थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया और कहा कि pension जो है वो रिवाइज दर से वो पाने का हकदार है, इसलिए उनको Arrear मिलना चाहिए। ऐसे में दोस्तों, उनको चार हफ्ते में pension का Arrear देने का ऐलान यहाँ पे कोर्ट ने किया है। दोस्तों, गोवा सरकार ने साठ के बदले अट्ठावन साल में रिटायर कर दिया और इस मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिकाकर्ता ने अर्जी दाखिल की और कहा कि pension 60 साल तक की नौकरी के हिसाब से काउंट होना चाहिए, लेकिन pension का Arrear नहीं दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बॉम्बे हाई कोर्ट इस बात में सही हो सकता है कि उसने दो एक्स्ट्रा साल की सैलरी को मना किया, लेकिन pension Arrear को मना करने का कोई भी जस्टिफिकेशन नहीं होता है। दोस्तों, ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही बड़ा फैसला आया है कि pension को जो बढ़ी हुई pension है उसका Arrear देने से इनकार नहीं किया जा सकता है, उनको Arrear मिलना ही चाहिए। दोस्तों, बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। इस फैसले को आप कैसे देखते हैं, इस वीडियो को लाइक करके हमें तुरंत बताइए।